बढ़िया सा दिन गुड बॉर्निंग फ्रेंड्स एक और बढ़िया सी वीडियो में आप सभी का स्वागत है विटमिन डी जो एक बहुत इंपोर्टेंट विटमिन होता है बोडी में उसके बारे में काफी सारे मिसकंसेप्शन्स हैं कि ये कहां से आता है कुछ लोगों को लगता है ये सनलाइट से आता है कुछ लोगों को लगता है कि ये फूड से मिलता है और विजटेरियन फूड में नहीं होता है तो ये सारे मिसको हम लोग आसान भाषा में आज मैं इस वीडियो में समझाने की कोशिश करूँगा हमारी body में vitamin D already present होता है pre-form में यानि की raw form में हमारे body में present होता है इसका नाम है 7-D-hydroxy cholesterol और ये हमारे skin के नीचे epidermis जो बोलते हैं skin का skin के नीचे होता है present होता है और sunlight में जो UV rays होते हैं ultraviolet rays especially ultraviolet B rays A और B होते हैं ultraviolet B rays की वज़े से ये convert हो चाते हैं दूसरे form में और ये blood में circulate होके हमारी पहले liver में और उसके बाद में kidneys में दो बार hydroxylase होते हैं यानि की dihydroxylation इनका होता है इसके बाद में ये body में use के लिए available होते हैं जैसे कि आप नाम से ही बता सकते हो कि ये sterols हैं और इसकी खोज के लिए chemistry में nobel prize भी मिला था तो vitamin D में D1, D2, D3, D4, D5 ऐसे 5 vitamin D होते हैं लेकिन इसमें सबसे important vitamin D3 और D2 होते हैं जब vitamin D बोला जाता है तो इसका मतलब है कि vitamin D3 और D2 की बात हो रही है अगर इनकी sources की बात करें तो इसका major important sources है fish, meat और animal foods जो होते हैं तो इसका major source होता है याने कि जो इनके pre-forms होते हैं उनकी major source होती है animal sources और दूसरा इसका source होता है supplements ये supplements tablets ये medication form में भी आते हैं और काफी सारे products में जो हम लोग food products होते हैं इनमें इनको fortify किया जाता है, already vitamin D3 added आती है इन foods में जैसे कि बच्चों का जो supplement होता है, serilac होता है या lactogen होता है, ये सारी चीजों में vitamin D3 को added already आता है इसके अलावा काफी सारे packed milk products जो होते हैं उसमें vitamin D3 को standardized किया जाता है vitamin D3 के कोई strong vegetable sources नहीं हैं फिर भी ये देखा गया कि vegetarians में और vegans में इसके deficiencies नहीं होती हैं इसके पीछे का कारण जो है वो अभी तक research चल रही है तो आप देखते हैं कि vitamin D3 और D2 का body में क्या function है क्या काम करते हैं body में जैसे मैंने आपको कहा कि pre-form में available होते हैं जब convert होके vitamin D बनते हैं हमारी intestine में यानि कि आतों में जब calcium, phosphate और manganese available होता है तो उसको uptake करता है सिर्फ uptake ही नहीं जो calcium की metabolism होती है या फिर उनकी cycle maintain होती है इसके लिए भी vitamin D की बहुत जरूरत होती है यानि कि bones में जो calcium कम हो रही है everyday use की वज़े से bones में जो calcium कम हो रही है इसकी deposition हो रही है या फिर blood में इसकी level जो मात्रा है इसको maintain करने के लिए जो homeostasis of calcium हम लोग कहते हैं तो इसको maintain करने के लिए vitamin D का काफी important role है इसके अलावा भी vitamin D के काफी सारे छोटे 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 रोल्स है जो ज्यादा important नहीं है लेकिन एक चीज़ देखी गई है जो लोग बहुत ज्यादा लंबी उमर तक जीते हैं उनके blood levels में अगर चेक किया जाए तो vitamin D के levels बहुत हाई होते है इसकी deficiencies काफी सारे chronic diseases से link किया गया है लेकिन main जो इसका function है वो calcium absorption और assimilation से होता है और जिसकी वज़े से vitamin D deficiency causes osteomalacia in adults osteomalacia एक bones के related disorder होता है जहाँ पे bones soft हो जाते हैं और deformed हो जाते हैं तो इसको कहते हैं osteomalacia और अगर ये बच्चों में हो तो उसे कहते हैं rickets तो rickets एक ऐसा disease है जहाँ पे vitamin D की deficiency के वज़े से malnutrition की वज़े से और supplementation ना होने की वज़े से बच्चों में bones soft हो जाते हैं deform हो जाते हैं और इस problem को कहते हैं rickets अगर ये बड़ो में हो तो इसे कहते हैं osteomalacia वैसे आजकल की दुनिया में ये काफी rare होता है लेकिन फिर भी बहुत poor countries या जहाँ पे कोई medical care नहीं है वहाँ पे ऐसी cases को आज भी दिखा जाता है इसके अलावा osteoporosis यानि की हमारी bone की जो density है जितने hard वो होने चाहिए उतने hard नहीं रहते हैं soft हो जाते हैं vitamin D की deficiency से और calcium, phosphate और magnesium की uptake ना होनी की वज़े से इन सारी चीज़ों की वज़े से हो सकता है nutritional problem हो या फिर deficiencies हो या फिर supplementation ना होनी की वज़े से कुछ लोगों में ब्लड में जब vitamin D चेक किया जाता है या serum calcium level अगर चेक किया जाता है तो वो low अगर हो तो उसकी वज़े से osteoporosis होता है porous मतलब उसमें density जितनी होनी चाहिए उतना नहीं होते हैं chalk जैसे porous हो जाते हैं इसके वज़े से हमारी daily moments होती है रूटीन होता है या फिर हमारी injuries जो होती है इसके वज़े से जो bones में जीजन आती है ये भर नहीं सकते और इसके वज़े से osteoarthritis हो जाता है यानि कि joint pains हो जाते है normal falls हो भी यानि कि आप bathroom में अगर फिसल के गिर जाओगे तब भी आपके hip fracture हो सकते हैं अगर आप sports में हो athlete हो तो आपको stress fracture होने की chances ज्यादा होती है pregnancy और lactation में vitamin D calcium ये सारे जो चीज़े हैं इनकी requirement high होती है क्योंकि fetus में जो bone development होती है उसके लिए ज्यादा calcium और vitamin D की requirement होती है ज्यादा तर ये देखा गया है कि जिनकी sunlight exposure कम है जो ज्यादा तर लोग indoor रहते हैं हो सकते हैं housewives हो ladies हो या फिर आपका occupation जो है वो आपको day में बाहर जाने के लिए allow नहीं करता है या फिर जिनके जो natural sources है जैस जो vegetarian है vegan है उन लोगों में कुछ deficiencies देखे जा सकता है vitamin D3 की deficiency हो तो आसानी से इसको vitamin D supplementation से कम किया जा सकता है weekly 60,000 international units यानि की 60,000 IU इसके tablets या sachets आपको मिलता है उसको directly आप weekly एक बार usually Sundays को 12 weeks के लिए आपको continuous अगर लेंगे तो आपकी deficiencies almost साल बर ठीक रहेंगे अगर आपको deficiency दिखाई देती है तब ही आपको इससे end जिस करना है vitamin D में एक चीज़ आपको याद रखना है कि कम vitamin D और ज्यादा vitamin D यानि कि U-shape का जो ये graph होता है ये दोनों आपके लिए beneficial नहीं है vitamin D के ज्यादा होने से कोई फाइदा देखा नहीं गया है तो आपकी vitamin D की मात्रा जो है वो ideal होनी चाहिए तो yearly एक बार आपको blood test करवाने है yearly blood test मैंने आपको बताये थे कि कौन से कौन से blood test आपको कौन से intervals में आपकी age के हिसाब से कौन से blood test करवाने है ये video मैंने already इस channel पे डाला है तो वो check out कीजिए और yearly आप जो blood test करोगे तो vitamin D और vitamin B12 आपको check करना है अगर इनकी deficiencies हो तभी आपको इनको supplementation करना है इसके साथी इन सारे ऐसे disorders joint and bone disorders हो सकते हैं osteo-malicia हो सकता है osteoporosis हो सकता है vitamin D या calcium deficiencies हो सकती है इसमें homeopathic medicine calcare carb और calcare fos बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं homeocal tablet आप कहीं पे भी homeo store में आप पूछोगे तो आपको homeocal tablet मिल जाएंगे इसके कोई side effects नहीं होते तो on a regular basis अगर aged individuals है उनको ये as a supplement morning evening एक एक tablet दी जाए सकती है तो मीद है कि इस topic के बारे में आपको basic idea आ गई है sunlight में vitamin D नहीं होता हमारे body के अंदर होता है लेकिन sunlight के UVB rays जो होते है वो जरूरी होते हैं इसको pre-form से active form में convert करने के लिए इसकी deficiency को prevent करने के लिए आपको sunlight exposure काफी important होता है यानि कि आपकी skin पे इसका exposure होना चाहिए आप full sleeves या fully covered रहोगे या फिर winter season में या cloudy season में, rainy season में इसकी जो levels है वो drop हो जाती है तो इसलिए अगर आप vitamin D supplementation कर रहे हो तो आपके लिए ये advisable है कि आप उसको rainy season में आप उसको consume करो ये वीडियो पसंद आए तो like, share, subscribe कीजिए आपके इस topic के बारे में जो views हैं इसे comment कीजिए तो मिलते हैं कल एक और ऐसी बड़ी आसी वीडियो में तब तक के लिए आलविदा